जेहन नमस्कार दोस्तों मैं विराद चोदरी स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटूब चनल कमांड ओकेट में में दोस्तों बहुत सारे बच्चों के मेरे को आज सुबह से या दो दिन से पेसे जारें के सरसे जीडी की नोटिफिकेशन अब नहीं आएगी या जितने भी ट्विटर केमपेशन जो भी चलाना था कि एसे जीडी की नोटिफिकेशन नहीं आएगी तो उनके लिए मैं बता दू पेल एक चीडी में बता दो दोस्तों कि जो बीत गया है सो अब दोर ना वो आएगा इस दिल में सिवा तेरे कोई और ना आएगा जितने भी एसे ज जीवन का पुतला जल भी जाए तो क्या यह जीवन का पुतला जल भी जाए तो क्या मरने वाला ऐसा दोर ना आएगा इस दिल में सिवा तेरे कोई और ना आएगा यह से जीडी वालों के लिए है साथ एक चीज़ बता दो दोस्तों अब आगे बताऊंगा मैं उस्ते पहले चीज़ बता दू हमारे अकेडमी ओपन हो गई है 15 जुलाई से आप 15 जुलाई से एडविशन ले सकते हो बोई जोर गड़ दोनों की यह लड़कों और लड़कों की दोनों की अकेडमी ओपन हो अलग अलग अकेडमी ओं दोनों की ग्राउंड अलग है दोनों की बिल्डिंग है सब सेप्रिट अलग है ठीक है साथ में आप 10th क्लास पास है भी हमारे साथ में आ सकते हैं अगर आप की विजिटिंग 15 जुलाई से 25 जुलाई तक हमारे एडिशन ओपन है इस दोरान आप ए अकेडमी में रह सकते हैं उसका कोई भी चार्द नहीं है बिल्कुल निशूल का वो आप आके एक दिन रहके फिर आपको अच्छा लगें तो आप आके रह सकते हैं ऐसा सी जीडी आर्मी एर्पोस्ट वे इस सभी कि हम गारंटी बेज चलाते हैं कि सेलेक्शन नहीं तो फी स्थान में हैं मकरणा जो मारबल शेत्र उसके पास में लाड़ लो यह पुछे सो किलोमेटर की दूरी पर अब मैं बता दूँ से जीडी की दो बच्चे तयारी करें उन में से सबसे ज़्यादा गवराट उन बच्चों को ओड़ी है जो आने वाले एक दो महीने में औरे द काउंट नहीं रखना है अब रखना में आपको बता दिया कि 25 मार्च से ही आपकी डेट काउंट प्रौंट होगी यह अगर चूट भी मिलेगी तो और अगर चूट तो भी आप इस बढ़ती देख सकते हैं इसमें फोरूम एपलाई कर सकते हैं दोस्तों इसके लिए आपको चिंतित नहीं होना अगर ऐसा होता है तो मैं आपके साथ में दिल्ली तलूँगा धरना दिने अगर ऐसा होता है तो यह करके दिखा देंगे अगर इसमें कुछ भी गलत करती है कोई और मिले ना मिले मैं आपको सबसे पहले मिलूँगा दिल्ली पे धरने में कि चाहिए कुछ भी हो जाए 25 मार्च के बाद में जो बच्छे और रेज में उनको इस बढ़ती में लिया जाएगा जाएगा इसमें कोई सक नहीं है ऐसा किया अगर ऐसा होता है तो करके दिखाएंगे आपको आज जो 25 मार्च से उपर अगर किसी की एज मान लोगर ऐसे जीडी एज निमिटेड को मैं बड़ बड़ करती है कुछ भी तो हम यह जब तक यह एज नहीं आएगी जब तक पिच्छा नहीं छोड़ेंगी और आपको खौर दिन में देखने को मिल जाएगी और इसके साथ में जो एज की प्रोब्लम है उसमें मैं आपको बता दिया कि 25 मार्च के बाद में अगर आप और है जो रहे तो उसके लिए हम आपकी कुछ भी करना पड़े दिल्ली नहीं दिल्ली से आगे भी जाना पड़ेगा तो भी वहा सक नहीं है इससे पहले भी मैं बोलाओं की अगर अन्याय होगा तो वहाँ पर हम आपके साथ में खड़े रहेंगे बाकी ट्विटर पे चीडिया हम नहीं उडाते हैं क्योंकि वह चीडिया एक दिन उपती है पर फुर हो जाती है हमेशा काम नहीं करते हैं कि किसी चीज के पीछे पढ़ गए तो पढ़ गए दूसी जो चीज हमने बोली दी कि 40,000 पदों की वेकेंसी अगर आती है तो ये भी एक बहुत बड़ा पपू है तो इस पपू के खिला भी हम बोलेंगे जी ये 40,000 पदों की अगर वेकेंसी देती है सरकार तो ये कभी भी ये नयाई नही है उन विदार्थियों के साथ जो पिछले तीन साल से इतिजार कर रहें से जीडी का तो उनको भी उस समय भी हम अपना पूरा का पूरा जोर लगाएंगे कि इन पदों की वेकेंसी वो बढ़ा जाए अगर 40,000 पदों की वेकेंसी पहले बात मैं बता दिया कि 40,000 पदों की आएगी ज्यादा पदों की आएगी लेकिन अगर ऐसा होता भी है तो आपको गवराने की जूरत नहीं है साथ में चीज़ों में बता दोस्तों की नोटिफिकेसन वेसे तो जुलाएंगे माह में आएगी इसके साथ में आपको सबसे खास बात यह है कि डिमोटिवेटर नही करने का और ऐसे ही तयारी करने बड़ी दूंगदान से बोले तगने से इस बार पोजी बनके रहना है और जो कमांडो बनने की जिनकी चाहते है वो पूरी करने लार लो इसलिए मैं आपको के अपने अकेडमी में भी अमेंतित करता हूं कि आप एक दिन आईए विजिट करक करने यहां राजस्तान की पाउंधरा पर हम आपका स्वागत करते हैं लार लो एससी जीडी वालों के लिए बता दू आपके एक्जान से लेके मेडेकल तकी हर एक चीच की गारंटी बेच चलाते हैं ठीक है हमारे हेल्प लाइन नंबर आपको इसकीन पर दिख रहे होंगे ठीक है जै हिंद जै बार